दोस्तों marvel मूवीज में हमने कई टाइप के सुपर हीरो देखे। कुछ तो पावर्स के साथ ही पैदा हुए थे, जैसे थॉर, कुछ जीनियस माइंड के साथ पैदा हुए थे, जैसे Tony Stark, Shuri, doctor Bruce Banner. उन सब के अलावा कुछ ऐसे सुपर हीरो थे जो एक्सपेरिमेंट से पावरफुल बने, जैसे कैप्टन अमेरिका। उसके बाद कुछ सुपर हीरो ऐसे हैं जो पहले से पावरफुल नहीं थे, लेकिन बाद में उन्होंने प्रैक्टिस की और मैजिक को अपनी पावर बना ली, जैसे कि सॉकर सुप्रीम डॉक्टर स्ट्रेंज। पर यहाँ पे ऐसे सुपर हीरो भी एग्जिस्ट करते हैं जिनको ये पावर बाय चांस मिली है या फिर ये कोई कॉस्मिक इंसिडेंट का शिकार हुआ है। और मैं जिस सुपर हीरो की बात कर रहा हूँ उसका नाम है nova. जी हाँ दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग डिटेल में जानेंगे कि nova की origin story क्या है और marvel सिनेमैटिक यूनिवर्स में ये कैसे इंट्रोड्यूस होने वाला है। साथ ही में हम लोग ये भी डिस्कस करने की कोशिश करेंगे क्या nova सिर्फ स्पाइडरमैन के साथ टीम अप करेगा, कैप्टन marvel के साथ दिखाई देगा या फिर वो एक सोलो फिल्म डिजर्व करता है। दोस्तों कंप्लीट वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप लोग कर दीजिए वीडियो को लाइक और कमेंट कीजिए अपने फेवरेट सुपर हीरो का नाम। साथ ही साथ जो लोग मेरे चैनल पर नए आए हैं हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके हमारी ComicBook Talks फैमिली का हिस्सा बन जाए। तो दोस्तों nova की शुरुआत होती है अर्थ से। जी हाँ दोस्तों, बहुत लोगों को लग रहा था कि nova हम लोग को ज़ैंडार प्लैनेट पे मिलेगा, लेकिन ऐसा कुछ नहीं होने वाला। उसकी origin story अर्थ से ही होगी। बहुत लोग को तो ये भी मानना है कि ये स्पाइडरमैन के साथ हाई स्कूल में पढ़ रहा होगा, लेकिन उस पर अभी फोकस नहीं किया गया होगा। दोस्तों इस कैरेक्टर का नाम है रिचर्ड राइडर। इसकी लाइफ बहुत सही चल रही थी, लेकिन अचानक इसकी फाइट हो जाती है हाई स्कूल में। उसके बाद ये फाइट में एक इंजरी का शिकार हो जाता है, लेकिन इंजरी इतनी ज्यादा सीरियस नहीं होती है, लेकिन फिर भी ये कुछ समय के लिए कोमा में चला जाता है। डॉक्टर्स को ये समझ में नहीं आता कि ऐसी टिपिकल इंजरी तो हुई नहीं है, आखिरकार इसके माइंड को क्या हुआ। तो दोस्तों यहाँ पे एक कॉस्मिक कनेक्शन आता है जो कि सीधे हम लोग को ले जाता है ज़ैंडर प्लैनेट पे, जहाँ पे nova कॉप्स किसी एलियन से फाइट कर रहे थे। अब यहाँ पे जो एक nova बचता है जो उन सबका लीडर होता है वो बस मरने वाला होता है, इसलिए वो अपनी पावर से किसी एक पर्टिकुलर बीइंग को चूज करता है जो कि आगे जाके उस एलियन को हरा सके। अब यहाँ पे उस एलियन का नेक्स्ट प्लेनेट होता है अर्थ, इसलिए वो अर्थ पे किसी बीइंग को सेलेक्ट करने वाला होता है और अपनी कॉस्मिक कॉन्शियसनेस से वो रिचर्ड राइडर को सेलेक्ट कर लेता है, जिसकी वजह से रिचर्ड राइडर कुछ समय के लिए कोमा में चला जाता है। बाद में जो भी फाइट सीक्वेंस हो रहे होते हैं वो रिचर्ड के माइंड में रिकॉर्ड हो जाता है और वो सब कुछ समझ जाता है। बाद में उसे एक सीक्रेट लोकेशन का पता चलता है। जब वो वहां पे जाता है तो उसको nova कॉस्ट्यूम मिलता है जो कि अर्थ पे पहले से आ चुका है। अब वो जैसे उस कॉस्ट्यूम को पहनता है उसके पास बहुत ढेर सारी पावर्स आ जाती है। वो यहाँ तक कि स्पेस में भी जा सकता है आराम से। इन सब के अलावा वो स्टार्टिंग में तो अपनी पावर्स को कंट्रोल नहीं कर पाता है, लेकिन जैसे ही समय बीतता है वो काफी ज्यादा स्ट्रांग हो जाता है। अब दोस्तों यहाँ पे जो एलियन रहता है वो अर्थ पे आ जाता है, जिसे nova बाद में हरा देता है। यही से दोस्तों इसकी मेन टाइमलाइन की शुरुआत होती है। दोस्तों अभी marvel सिनेमैटिक यूनिवर्स के फेज फोर में हम लोग को भले nova का केमियो दिखाई दे, लेकिन फेज फाइव में वो एक सोलो फिल्म डिजर्व करता है जो कि काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग होगी और यहाँ पे उसकी ओरिजिन अर्थ से होगी, इसलिए स्पाइडरमैन का दोस्त बहुत पहले से बन जाएगा और हो सकता है एनिमेटेड सीरीज की तरह निक फ्यूरी भी उसको हायर करे। आप लोग तो जानते हैं कि एवेंजर्स के बाद निक फ्यूरी का काम है यंग एवेंजर्स को हायर करना। और भले ये काम अभी उनके बिहाफ पे टेलोस कर रहा है, लेकिन ऑर्डर वही दे रहे। तो उन्होंने सबसे पहले स्पाइडरमैन को हायर किया, उसके बाद उनके जैसे बाकी सुपर हीरो उनको भी हायर करेगा। फॉर एग्जाम्पल अभी टोनी स्टार्क की जगह यहाँ पे शूरी को वो हायर कर सकते हैं, लेकिन ये पूरी तरह शूरी पे डिपेंड करता है कि उनके साथ आना चाहती है कोई नई टीम में कि नहीं। इन सब के अलावा दोस्तों अभी हार्ली भी है, और जब आयरन हार्ट इंट्रोड्यूस होगी marvel सिनेमैटिक यूनिवर्स में तो वो भी आ सकती है। और यहाँ पे केट बिशप ऑलरेडी इंट्रोड्यूस होने वाली है हॉकाई की तरफ से। यानी दोस्तों बहुत सारे न्यू एवेंजर्स जो हम लोग को देखने को मिलने वाले हैं। इसका मतलब दोस्तों जो भी टीम बनेगी वो काफी लंबे समय तक चलेगी। लेकिन आप लोग जानते हैं यहाँ पे Richard Rider Guardians of the Galaxy का भी पार्ट हुआ है कॉमिक बुक में। इसका मतलब यह है कि पार्ट थ्री में अगर इसके पास पावर्स आ जाएगी तो हम लोग को इस टीम के साथ दिखाई दे सकता है। और यहाँ पे ये पीटर क्विल की अच्छी खासी मदद कर सकता है गमोरा को ढूंढने के लिए। हम लोग जानते हैं कि ये लोग एक नए मिशन पे हैं और यहाँ पे इनको बहुत सारे कॉस्मिक सुपर विलन का सामना करना पड़ेगा, इसलिए nova से अच्छा टीममेट कोई हो ही नहीं सकता। इन सब के बाद जब nova का मिशन कंप्लीट हो जाएगा तो हम लोग उसको अर्थ पे बुला सकते हैं। और यहाँ पे स्पाइडरमैन थ्री के बाद स्पाइडरमैन फोर जब आएगी तो यहाँ पे हम लोग को nova और स्पाइडरमैन का एक परफेक्ट टीम अप देखने को मिलेगा। हो सकता है nova की origin story में हम लोग को स्पाइडरमैन देखने को मिल जाए और बाकी अलग सुपर हीरो जैसे केट बिशप। अब यहाँ पे nova की टीवी सीरीज भी आ सकती है, लेकिन अभी उसके चांसेस थोड़े कम दिखाई दे रहे हैं। अगर ऐसा होता है तो nova को पूरे डिटेल में बताना पड़ेगा, उसकी पास्ट लाइफ को समझाना पड़ेगा, उसके बाद उसकी पावर्स कैसे ही, उन पावर्स को कैसे हैंडल कर रहा है। यानी कि nova का सामना कॉस्मिक सुपर विलन के अलावा अर्थ बेस्ड विलन से भी हो सकता है। और यहाँ पे निक फ्यूरी nova को कब हायर करते हैं ये भी देखना पड़ेगा। और क्या ओरिजिनल निक फ्यूरी कभी nova के सामने आते हैं या फिर nova का इंटरेक्शन सिर्फ टेलोस के साथ होगा। अगर हम लोग बात करें थॉर फोर की तो उसमें nova कैसे आ सकता है। दोस्तों अभी Thor Guardians of the Galaxy के साथ है, लेकिन उसे अर्थ पे आना पड़ेगा क्योंकि जब भी कोई नया सुपर विलन आएगा वो थॉर के एसगार्ड पे अटैक जरूर करेगा। और यहाँ पे वेलकरीन को कोई नई टीममेट की जरूरत पड़ेगी। इतनी जल्दी निक फ्यूरी कैप्टन marvel को तो बुला नहीं सकते। और यहाँ पे स्पाइडरमैन चाह के भी हेल्प नहीं कर सकता क्योंकि वो होम रन पे रहेगा। लेकिन अगर nova को उसकी पावर्स मिल गई होगी तो हो सकता है वो वेलकरीन की हेल्प कर दे। अब दोस्तों अगर इसकी ओरिजिन मूवी आ रही है तो चलिए इसके विलन की बात कर लेते हैं। इसके विलन का नाम है जॉर, जो कि हो सकता है नेब्यूला का ओरिजिनल फादर। हम लोग ये जानते हैं कि जो गमोरा और नेब्यूला है वो थैनोस की ओरिजिनल डॉटर नहीं है। अब यहाँ पे थैनोस ने उन्हें किसी से लिया है, फिर अडॉप्ट कर लिया है और उनको ट्रेन किया है ताकि वो उनके बिहाफ पे काम कर सके। इसी तरह जॉर जिसने नेब्यूला को थैनोस को दिया होगा वो असल में थैनोस के लिए अलग से काम करता होगा, उनके लिए प्लैनेट्स को अक्वायर करता होगा और इन्फिनिटी स्टोन्स खोजता होगा। दोस्तों ये भी हो सकता है कि पावर स्टोन लेने थैनोस खुद ना गया हो, बल्कि इस सुपर विलन को भेजा हो और जिसकी वजह से एग्जैक्टली उसी मोमेंट पे हम लोग को नया nova देखने को मिला। इन सब के बाद ही दोस्तों अगर जॉर अर्थ पे आता है नए nova को खत्म करने, तो यहाँ पे nova और उसकी अच्छी खासी फाइट देखने को मिलेगी। लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि nova की ओरिजिन मूवी में क्या nova अकेले फाइट करेगा या फिर कोई और सुपर हीरो उसका साथ देगा, क्योंकि अगर ऐसा होता है दोस्तों तो nova को एक अच्छा खासा बिल्डअप मिल जाएगा। लेकिन दोस्तों बात जो भी हो, जब भी इसकी ओरिजिन मूवी आएगी इससे पहले इसका केमियो बाकी मूवीज में दिखाया जाएगा या फिर टीवी सीरीज में दिखाया जाएगा। इतना ही नहीं दोस्तों, nova से जॉर का कनेक्शन होता है, फिर जॉर का नेब्यूला से, उसके बाद आप लोग जानते हैं जॉर का प्लेनेट किसने डिस्ट्रॉय किया है? वो है galactus. यानी दोस्तों, कुछ चीज़ें अगर कॉमिक बुक के अकॉर्डिंग चलती रही तो हम लोग को एक बहुत अच्छी मूवी देखने को मिलेगी जिसमें nova galactus से फाइट कर सकता है, लेकिन उसकी मदद बाकी एवेंजर्स भी करेंगे। ऑब्वियसली जब भी कोई मेन इवेंट मूवी आएगी जो कि एवेंजर्स एंड गेम से बड़ी होगी, वहाँ पे बाकी सारे एवेंजर्स रहेंगे और कुछ कॉस्मिक सुपर हीरो भी रहेंगे। जैसे एवेंजर्स एंड गेम के फाइनल सीन में कैप्टन marvel आ गई थी, लेकिन इस बार galactus से फाइट करने के लिए बहुत सारे सुपर हीरोज को रहना पड़ेगा, जैसे फैंटास्टिक फोर इंक्लूडिंग एक्समैन भी। हालाँकि बहुत लोग कंफ्यूज है कि सीक्रेट वॉर अलग मूवी है और galactus वाली अलग मूवी है तो वो लोग एकदम सही है दोस्तों। सीक्रेट वॉर में मेन विलन डॉक्टर डूम है और उस मूवी में मल्टीवर्स का एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। लेकिन ये जो galactus वाली मूवी है, ये उससे काफ़ी गुना बड़ी हो सकती है। इसलिए दोस्तों, हो सकता है marvel पहले सीक्रेट वॉर प्रोजेक्ट पे काम करे और जब सब कुछ सही हो जाए, हो सकता है मल्टीवर्स से आयरन मैन वापस आ जाए, तब हम लोग को एक्चुअल में galactus मूवी देखने को मिले, जिसमें बहुत सारे लोग रहे। चलिए दोस्तों, बात करते हैं अपने अगले अपडेट की, जो रिलेटेड है वेनम टू मूवी से। उसके बाद आने वाली marvel टीवी सीरीज़ से, जो कि इस मूवी से कनेक्टेड होगी। हम लोग वेनम टू के लिए काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड है और खासकर उसके पोस्ट क्रेडिट सीन के लिए, क्योंकि हम लोग को लग रहा है कहीं ना कहीं हम लोग को उसमें कुछ ऐसा देखने को मिलेगा जो उस मूवी को डायरेक्टली कनेक्ट करेगा हम लोग के मेन यूनिवर्स से। तो दोस्तों, यहीं पे एक शुरुआत आती है। यहाँ पे एक प्लानिंग चल रही है एंटी वेनम टीवी सीरीज़ बनाने की, जिसमें ये दिखाया जाएगा कि वहाँ पे एजेंट वेनम एग्जिस्ट करता है और यहाँ पे जो एडी ब्रॉक है, जिसके ऊपर अभी वेनम सिम्बियोट है, वो खुद एंटी वेनम बन जाएगा। इसका मतलब दोस्तों वेनम टू मूवी में कुछ ऐसा होने वाला है जिसमें एडी ब्रॉक से वेनम हट जाएगा और वो सीधे आ जाएगा फ्लैश थॉम्सन के ऊपर। और आप लोग जानते हैं स्पाइडरमैन थ्री में फ्लैश थॉम्सन का रोल कंफर्म हो गया है, यानी कि वो कुछ इंपॉर्टेंट करने वाला है। यहाँ पे दोस्तों वो जब एजेंट वेनम बनेगा तो उसके पास काफ़ी ज़्यादा पावर्स आ जाएगी, जो एडी ब्रॉक की पावर से काफ़ी अलग होगी। अब यहाँ पे दोस्तों जब एजेंट वेनम बन जाएगा तो शील्ड उसके पास आएगी उसको कंट्रोल करने के लिए। लेकिन जब स्पाइडरमैन शील्ड को यकीन दिला देगा कि वो सही के लिए काम कर रहा है, तब वो स्पाइडरमैन की नई टीम में आ जाएगा। यानी दोस्तों निक फ्यूरी को अभी करंटली तीन नए सुपर हीरो मिलने वाला है। स्पाइडरमैन पहला, nova दूसरा और एजेंट वेनम तीसरा। अब यहाँ पे जब इसकी टीवी सीरीज़ आएगी तो यहाँ पे टॉम हार्डली का कितना इंपॉर्टेंट रोल है वो देखने लायक बनेगा। क्योंकि दोस्तों जो एंटी वेनम है, ये कोई नया सिम्बियोट नहीं है, बल्कि इसे खुद अर्थ पे बनाया गया है। अब यहाँ पे स्टोरी ये है कि जब एडी ब्रॉक से वेनम हट जाता है तो उसके अंदर कई ढेर सारी बीमारी आ जाती है इंक्लूडिंग कैंसर। अब वो अपना इलाज करने के लिए जाता है, लेकिन वहाँ पे जो डॉक्टर होते हैं, उसे कुछ एंटीबॉडीज देते हैं, जिसकी वजह से उसके अंदर चेंजेस आने लगते हैं और उससे उसके अंदर से ही एंटी वेनम बाहर आ जाता है। अब यहाँ पे बहुत लोग सोच रहे होंगे कि वेनम के जाने के बाद ऐसा क्यों हो सकता है? तो दोस्तों एडी ब्रॉक और वेनम काफ़ी लंबे समय तक साथ थे, जिसकी वजह से वेनम का डीएनए एडी ब्रॉक की बॉडी में अभी भी था। उसके बाद जैसे उसने एंटीबॉडीज ली, उस एंटीबॉडीज ने वेनम के डीएनए को रिप्लेस करके एक एंटी वेनम बना दिया। अब यहाँ पे एंटी वेनम की पावर्स ओरिजिनल वेनम से काफ़ी ज़्यादा अलग है। वो सिम्बियोट जब भी किसी होस्ट के ऊपर आता है, उसकी जितनी भी बीमारी है सब ठीक हो जाती है। उसी तरह अब उसका काम होता है वेनम को खत्म करना और करंटली वेनम अभी फ्लैश थॉम्पसन के पास होगा। अब यहाँ पे एडी ब्रॉक और फ्लैश थॉम्पसन के बीच में फाइट होगी, लेकिन ये देखना इंटरेस्टिंग होगा कि जब भी ये टीवी सीरीज आएगी तो क्या इसमें पीटर पार्कर यानी कि स्पाइडरमैन का इन्वॉल्वमेंट होगा कि नहीं होगा। इन सब के अलावा दोस्तों कॉमिक बुक में यह भी दिखाया गया है कि फ्लैश थॉम्पसन वेनम सिम्बियोट के अलावा एंटी वेनम सिम्बियोट को भी यूज किया है। तो इसका मतलब यह है दोस्तों कि टीवी सीरीज के एंड में हम लोग का जो वेनम है वो फिर से एडी ब्रॉक के पास आ जाएगा। तभी तो दोस्तों वेनम थ्री देखने को मिलेगी, क्योंकि बहुत लोग ओरिजिनल वेनम को एडी ब्रॉक के साथ ही देखना पसंद करते हैं, ना कि फ्लैश थॉम्पसन के साथ। तो दोस्तों ये थी एक अमेजिंग अपडेट जो रिलेटेड थी nova के origin story पे। I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वैसे आपके क्या व्यूज है इस पर्टिकुलर टॉपिक पे, अपने व्यूज जरूर कमेंट कीजिएगा। दोस्तों अगर आप ऐसी unique super hero content enjoy करना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके हमारी सुपर हीरो फैमिली का हिस्सा बन जाइएगा। Thank you for watching.